आपको लिए चलते हैं हरविंद केजिवाल देले के मुख्यमंतरी पेस कॉंफरेंस कर रहे हैं एक एक करोड रुपए की सहायता उन लोगों को फ्रन्ट लाइन वरकर्स को किवल स्वास्त कर्मियों को नी फ्रन्ट लाइन वरकर्स को दी जो की लोगों की सेवा करते हुए जिनको करोना हो गया करोना का काम करते हुए जिनने करोना हो गया और जो शहीद हो गया ऐसे लोगों के परिवारों को एक एक करोड रुपए की सम्मान राशी दी हम लोगों ने अब ये समय है सभी डॉक्टर्स, सभी स्वास्थ कर्मियों को ये कहने का ये जताने का, ये बताने का कि हम सब उनके कितने शुक्र गुजार हैं उनका सम्मान करने का सभी डॉक्टर्स को स्वास्थ कर्मियों का सम्मान करने का हर वर्ष, देश ऐसी कुछ चुनिंदा हस्तियों को भारत रत्न और पद्मा एवार्ड से सम्मानित करता है जिन लोगों ने अपने अपने क्षेत्र के अंदर बहुत अच्छा काम किया प्रतिभा दिखाई इस वर्ष और ये पद्मा एवार्ड के लिए मैं तीन एवार्ड की बात कर रहा हूं पद्मभूशन पद्मविभूशन और पद्मश्री इन तीन एवार्ड के लिए केंद्र सरकार जनता से भी नाम मंगवाती है और सभी राज्य सरकारों को से लिखती है कि अगर राज्य सरकारें अपने अपने राज्य से किसी ऐसी हस्ती का नाम देना चाहें तो राज्य सरकारें भी अपनी तरफ से नाम भीजती हैं पद्मा एवाड्स के लिए दिली सरकार ने तै कि इस बार हम केवल डॉक्टर्स और स्वास्थे कर्मियों के नाम पद्मा एवाड्स के लिए भेजेंगे हम अपने डॉक्टर्स को और स्वास्थे कर्मियों को कहना चाते हैं कि हम आपके शुकर गुजार हैं और हम उनका सम्मान करना चाते हैं और हम चाहते हैं कि इस बार के Padma Awards उन लोगों को, डॉक्टर्स को और स्वास्थेकर्मियों को दिये जाएं। तो दिली सरकार ने तैक कि हम केवल डॉक्टर्स और स्वास्थेकर्मियों के नाम केंदर सरकार को भेजेंगे। और ये नाम जनता बताएगी। जनता को जादा पताए कि किन डॉक्टर्स ने कितना अच्छा काम किया, कितनी अच्छी सेवा की, किस डॉक्टर ने कितनी शिद्दत के साथ, कितनी कुर्बानी करके सेवा की। तो एक email address हम लोग जारी कर रहे हैं padma awards padma awards.daily.gmail.com padma awards.daily.gmail.com इसके उपर कोई भी वेक्ति किसी भी doctor या किसी भी स्वास्थे कर्मी का नाम और उसने क्या काम किया उसकी सारी description आप क्यों चाहते हैं कि उनको padma award मिले वो सारी description आप हमें 15 अगस्त तक भेज दीजिए कोई भी नागरिक दिल्ली का कोई भी नागरिक भेज सकता है आप हमें ये सारी details भेज दीजिए एक हम लोग ने search and screening committee बनाई है जिसके अध्यक्ष मनीश से सोधिया जी है वो committee उसके अगले 15 दिन के अंदर ये सारे नामों को screen करके decide करेगे कि किन नामों को दिल्ली सरकार की तरफ से recommend किया जाए और फिर वो नाम हम केंदर सरकार को भेजेंगे केंदर सरकार को नाम भेजने की अंतिमतिति 15 सितंबर है तो हम चाहते हैं कि 15 अगस्त तक हमारे पास अगर नाम आ जाएंगे तो उनकी हम screening करके समय रहते केंदर सरकार को अपनी तरफ से नाम भेज देंगे मैं फिर से अपने सभी डॉक्टर, सभी स्वास्थे कर्मियों का बहुत-बहुत शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ और मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि सारा देश, सारा देश क्या पूरी दुनिया आपकी अभारी है, हम सब लोग आपके अभारी है और ये एक छोटा सा तरीका है, हमें आपको सम्मानित करने का, बहुत-बहुत शुक्रिया